नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times. मैं हूं कोमल सिंह, लेकर आई हूं आपके लिए Good News Bulletin. बदलाव की यात्रा में तेजी से आगे बढ़ते उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे में क्या कुछ बदला, आइए जानते हैं। जेईई मेन्स क्लियर करने के बाद जो छात्र जेईई एडवांस की परीक्षा देने वाले हैं, उनके पास तैयारी करने के लिए 16 दिन का समय बचा है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी IIT मद्रास ज्वॉइंट एंट्रेंस एग्जाम एडवांस 2024 26 मई 2024 को आयोजित करेगा। इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन की तैयारी कर रहे उम्मीदवार जेईई एडवांस की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर 2024 की परीक्षा का शेड्यूल चेक कर सकती है। भारतीय वायु सेना की ओर से अग्निवीरवायु के पद पर वैकेंसी जारी की गई है। इस पद के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने की प्रक्रिया 22 मई से शुरू की जाएगी। अग्निवीरवायु के पद के लिए अविवाहित पुरुष और महिला आवेदन कर सकती है। योग्य कैंडिडेट्स इंडियन एयर फोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट के जरिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकती है। UGC NET के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 15 मई तक बढ़ा दी गई है। पहले आवेदन की अंतिम तिथि 10 मई 2024 थी। नए शेड्यूल के मुताबिक एग्जामिनेशन फीस 16 तक जमा कराई जा सकती है। आवेदन फॉर्म में करेक्शन की विंडो 18 मई से 20 मई 2024 तक खुलेगी। UGC NET की परीक्षा 18 जून 2024 को आयोजित की जाएगी। प्लास्टिक के कचरे से बायोफ्यूल बनाने की अवधारणा तो आपने सुनी होगी, लेकिन विदेशों की तरह अब प्लास्टिक के कचरे से इको फ्रेंडली सड़क का निर्माण भी किया जाएगा। मुख्यमंत्री ग्रीन रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट शहरी योजना के तहत पहले चरण में Ayodhya नगर निगम की 5 सड़कों का निर्माण किया जाएगा। रुड़की के सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने इसके लिए न सिर्फ ट्रेनिंग दी है, बल्कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसके लिए बजट भी स्वीकृत कर दिया है। अगर यह प्रयोग सफल रहा तो इससे न सिर्फ प्लास्टिक के कचरों से छुटकारा मिलेगा, बल्कि इसका बेहतर उपयोग भी किया जा सकेगा। उत्तर प्रदेश के 17 नगर निगमों में प्लास्टिक के कचरों से सड़क निर्माण का प्रयोग शुरू होगा। गंगा सप्तमी का पर्व बेहद कल्याणकारी माना जाता है। यह दिन मां गंगा की पूजा के लिए समर्पित है। यह हर साल वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन लोग गंगा माता की पूजा अर्चना करते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार इसी दिन ब्रह्मा जी के कमंडल से देवी गंगा का जन्म हुआ था। इस साल गंगा सप्तमी 14 मई 2024 को मनाई जाएगी। हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली सप्तमी तिथि की शुरुआत 13 मई 2024 शाम पाँच बजकर बीस मिनट पर होगी। वहीं अगले दिन यानी 14 मई 2024 शाम छह बजकर उनचास मिनट पर इस तिथि का समापन होगा। फिलहाल Good News Bulletin में बस इतना ही। ऐसी ही तमाम लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times.